वीडियो आपके एजुकि लगभग 12 का कोर्स खतम होने वाला है तो सबसे इंपोर्टेट है 12 क्लास के बच्चे अब किस तरह से अपना रिविजन करें क्योंकि उनके पास अभी तीन तारगेट हैं अगर हम तारगेट के साफ से बात करें तो पहला टारगेट है उनको 11 का कोर करना है थार टागेट है उनको 12 बोड की त्यारी भी करनी होगी और साथ में कुछ ने-कुछ एक्ष्टा सब्जेक्ट भी है जो भी तक आपने तयार नहीं कर रखें जैसे हो सकता है कि वह इंग्लिश हो हो सकता है वह कंपूटर साइंस हो हो सकता है वह फिजिकल सब्सक्राइशन में आ रहे होंगे तो मेरा सब्सक्राइशन है क्योंकि बहुत से बच्चे यह डाउट पूछ रहे हैं मुझसे किसर कैसे करें तो मैं चाहते हैं ताकि बच्चों की प्रपर प्लानिंग हो जा देखिए आपको पहले समझना और सीखना होगा कि आप जिस ट आपको इन पांचे मेनों में मैंनेज करना प्रॉलम यह रही होगी सबसे पला डाउट रहता है कि इसरम किस को उठा है तो मेरा सजेशन है सबसे पहले आप रुनिंग को थाईए और ट्वेल्थ में भी कोशिश कीजिए कि अभी जो रुनिंग चल रहा है ना उसको होते वे पीछ ले जाओ जनली बच्चा क्या करता है कि जैसी कोर्स खतम होता है 11 शुरू कर देता है अब 11 शुरू करने से प्रॉलम यह आएगी कि 11 का जो मैटर रिविजन मोड में आपके पास आ रहा है वह आपके लिए प्रॉलम में बिकोज अगर आपने 11 को रिविजन करने लग किया और आप 100% सेलेक कर पाऊगे आप जो पहली बार रिविजन करोगे तो एवरेज 50 से 60% ही रिविजन हो पाए आप 100% जाही नहीं पाऊगे इसलिए यह कॉंफिडेंस सच सामने रखिएगा कि आपका जो पहला रिविजन होगा उसमें आपके पास केवल 50-60% ही समय तक मेंटेन करने के बाद आपको ग्रिप करेगी मतलब आपको पंडरा दिन बीना सोचे समझे रिविजन करोगे तब जाके ग्रिप बनेगी तब जाके कॉंफिडेंस आगा अगर आपने सब कुछ फेला के रखा है मैसी कर दिया अपने आपको तो फिर आप रिविजन से नहीं कर पाऊगे मैक्जीमम बच्चों का रिजल्ट कोर्स खतम होने तक अच्छा चलता है कोर्स के बाद का जो यह बहुत क्रूशल स्टेप होता जिस पे जनली बचा की रेगुलर मुवमेंट करता वो फस जाता है टाइम टेबल को प्रोपर फोलू करना सीको किसी एक को लेकर बेटो जो भी हाली में कंप्लीट हुआ है उसको ग्रिप करके कंप्लीट करो पहले कॉंफिडेंस ले क्या डीपी कर सकते हो शीट कर सकते हो पर प्रॉब्लम में इससे टाइम ही नहीं है हमारे पास इतना तो सबसे बेस सजीशन है पीवाइक्यू करिए पीवाइक् क्यों करिए उससे आपको एक बहुत अच्छा नोलेज मिलेगा कि मुझे इस चॉपिक पर कितनी लेयर ट्यारी करनी है एक्स एक्स्प्रियंस विल भी मच मोर हेल्फूल एक्सेप्ट एज टीचर एज स्टुडेंट आपको वह फायदे में काम आएगा तो सबसे पहले पीवा आगे बाद नहीं कोशिश करोगे तो क्या होगा अपकी सारी एक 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 पर जाएगी मुझे बता एकसे मोनो टोनस हो जाएगा फ्यूचर में पर बेटा अभी पंडा दिन तो आप एसी चलो एक बार पंडा दिन आप एसे चल लोगे ना तो उसके बाद फिर आप दो-तिन स सकते हो मेरा सजेशन है कि आप मैसोफिजिस को पहले हैंडल कीजिए केमेस्ट्री में बहुत सा पाड़ाफिकेशन हैं उसे बाद में भी हैंडल कर सकते हो पर यह दोनों आपको ज़दा टाइम दी कंजूम करेंगे तो याप फिल्ट हो सकता है तो आप पहले मैथमेटिक से फिजिक्स पर ध्यान दीजिए इसके सिवा एक और इंपोरेंट पॉन्ट जो मुझे समझ में आता है कि हमको क्या क्या करना चाहिए सबसे पहले आपने टोल के पार्व कंप्लिक कर लिया टेस्टीजिस के पीछे भी मत मागो जब तक आप एक बाप फुल सिलेबस को रिवा या पार्टली में भी थोड़ा इस्यू रहता है मिखस बेजाते कोई कोशन फिक्स एक जैस इसटीजिस तो मैंने मेरा एक्स्पेंस रहा है कि बच्चे बोटीवेट होते हैं जज पेपर देते हैं तो तो पेपर देने से पहले कम से मिदो बार रिविजन तो मांगता हूं दो बार रिविजन करने के बाद ही पेपर देने के लिए आगे बढ़ो आपको मतलब मेरे साब से क्लिक करने में कोई इस्यू नहीं है तीन घंटाय टाइम व्यतिद करने में कोई इस्यू नहीं है तो ऐसा नहीं लगता मुझको कि आपको उस में कुछ इस्यू हो सकता है त तो कोशिष कीजिए कि paper देने का part December के बाद काओ, अभी December से पहले जल्दी ना करें और एक बार धंग से revision करें. एक बार 12th revise करने के बार 11th revise करें, और साथ में अपना पहली बाफ़वक परके रखें, एक रजिस्टर प्रॉपर मेंटेंड करें, 300 pages का 100 pages for physics, 100 for math and 100 for chemistry उसको 30, 30, 40 में डिवाइक कर लीजिए और उसको प्रॉपर डिश्यूट करिए और कंसाइस सों में वह सम्मेटर में खट्टा करते रहें लिए क्योंकि अभी से प्लानिंग करेंगे तब जाके लगबग जनुरी-फरवरी के आज पास फूल सिलेबस दो-तिन बार होगा तब जाके आपके पास 300 पेज का रिजिस्चर अवेलेबल होगा जो तीन घंटे से पहले वाले दिन काम आएगा त्यूकि आप वो एक रिजिस्चर पेज का पढ़के चले जाना आपका PCM सारा उसी एक रिजिस्चर में अवेलेबल है ताकि एक रिजिस्चर रिविजिन करो फूल सिलेबस की त्यारी हो जाएगा यह बहुत जरूरी है फ्यूचर देखते हुए अभी से अपना प्लानिंग सेट करिए तब जाके हम सही रेंक और सही एप्रोस तक पहुंच पाएंगे हम अपने फर्स अच्छे लगा और तुरंत कोशिच कीजिए दो मैंने तक तमीज से रिविजन कीजिए और अपनी लाइफ को दो पार में डिवाइट कर लीजिए यह बहुत जरूरी है ताकि आप बैलेंस कर पाओ अपने 12 के पार्ट के लिए भी और अपने आईट के पार्ट के लिए भी तो आप आसानी से कहानी को अपने अपने अपनी जो लाइफ टाइम जो भी एजुकिशन का टाइम अवेलेबल है उस टाइम को दो पार में डिवाइट कर लीजिए यह वेरी इंपोर्टेंट किसा सवरे का टाया पार्ट मेरा इसके लिए और में दोनों को इंटेफरेंस नी करता और प्लीज एक प्लीज में यार कुछ याद नी हो रहा पर यह पत्य पलटते पलटते दीवाग अपने आप उसको ग्रिप कर लेता है तो शिच का भी फायदा है कि पत्य प्लटना सीके जब भी फ्रियो रजिस्ट्र उठाइए बस पत्यों को इसे देखते देखते चले जाए आपको नही यह मोट सीख लिया ना टाइम मेरेजमेंट के अंदर तो आपका रिविजन भी फटा फट होगा तो एक बार एक बार प्लीज रिवाइस करके 15 दिन के बाद मुझे फिडबेक दीजिए कि आपको कैसा लग रहा है कॉंफिडेंस आ रहा है नहीं आ रहा है ओके बाई-बाई प्लीज जसुटटब गया है था दो एक बाहा है बाईम ऐसे बाईमेंगे ड़से हैपको के बाईमेंटेंस आ रहा है औा रहा है कि बाईमेंट प्लीज़ ओको कि अ